जैन दोस्तों, दोस्तों सबसरफ पताम मैं आपको जो हूँ, Happy New Year, Advance मैं कहना चाहूँगा, और जब यह आप वीडियो देख रहे होगे, तो 1 January 2024 आभी चुकी होगी, लेकिन उसके एक दिन पहले, यानि कि 30 दिसंबर को मैंने पूरे दिन बहुत कुछ सोचा, कि कैसे जो है एक नया यूनिक वीडियो इस साल की सुरुवात यूनिक वीडियो से की जाए, तो जब मैं बहुत सोचता हूँ, तो मैं पाता हूँ, कि चुकी मैं एक टीचर भी हूँ, प्रोफेसन से, लेकिन परसनली मैं एक स्टुडेंट ही हूँ, और स्टुडेंट ही रहना चाहूँगा, और मुझे अच्छा लगता है एक स्टुडेंट रहना, मैंने अपनी स्टुडेंट लाइफ में कहीं सारे गलतियां की हैं, आपने भी की होंगी, या हो सकता है आप student ही हो या हो सकता है आप बच्चे हो, बुडे हो, जवान हो जो भी हो ये वीडियो सबी के लिए है यदि आप कुछ सीखना चाहते हो यदि आप कुछ करना चाहते हो ये देखिए कोई motivational वीडियो नहीं है आप पहले ये समझ लिजिए इस बीडियो को देखने के बाद आपका जो mind का level होगा वो बहुत उपर जा चुका होगा क्योंकि इस बीडियो में मैं आपको चूंकि ये बीडियो क्यों important है मैं आपको सबसे पहले बता दूँ मैंने काफी research की है इसके पीछे काफी research के बाद ये वीडियो ला रहा हूँ मैं मेरा तालुक जो है कहीं सारे subject से रहा है फिर चाहें वो history हो, geography हो, quality हो, economy हो, art and culture हो और science and tech हो, defense हो, international relations हो, या world map हो, या GS हो ये सारे लगबग subject चाहें वो philosophy हो, चाहें वो psychology हो चाहें वो research हो, चाहें वो survey हो, चाहें वो physics हो, चाहें वो chemistry हो इन सारे subject से मेरा राता रह चुका है और इन सारे subject से आप कहोगे इतनी चोटी से उमर में आपने कैसे सब तैयार की है तो उसके पीछे एक history है, वो कभी और बताऊंगा फिलाल, आप मेरे बारे में नहीं बचानने आयो मैं आपको 24 ऐसे अभीद मंत्र बताने वाला हूँ जो यदि आप student life में follow कर लेते हो तो यकीनन आपका mind of level होगा क्योंकि मैं मानता हूँ कि सर्वोत्तम सभी चीजों में जैसा कि बगवान से क्रिष्ण भी कहते हैं कि जो ज्यान है, वही सर्वोत्तम है और देखिए कोई भी ब्यक्ति महान तो बन सकता है धन की बदोलत, पैसे की बदोलत लेकिन उसको अगर दुनिया में बहुत महान बनना है तो वो सिर्फ mind से ही हो सकता है mind का जो spiritual level है जो mind का level है, उसी को बढ़ाना पढ़ेगा तो चलिए भीना किजी बगवास की जीडियो को इस्टार्ट कर लेते हैं तो सबसे पहले बात की जाए मैं इस वीडियो का topic जूँँ decide करते हैं टाइम मुझे एक गंटा खा गया मैंने इस वीडियो का topic रखा है my vision to the enlightened minds of the ignited nation मतलब इसका क्या हुआ इसका मतलब ये हुआ मैं इस वीडियो में जो मरे हुए दिमाग है उनको जिन्दा करना चाहता हूँ यानि कि enlightened करना चाहता हूँ सिच्छा प्रद करना चाहता हूँ और किसको इस देश के ignited जो देश दिन बर जलता है जो देश प्रजुलित है इस जोती को जो हूँ ताकि जलती रहे continue इसके लिए जरूरी है इस देश के mind को जिन्दा किया जाए जैसे कि हमारे कलाम सर से भी किसी ने पूछा था जैसे आप मेरे पीछे दी देखना चाहोगे तो आप देख भी सकते हो आपने कलाम सर से एक बार पूछा था कि हमारे देश का सबसे बड़ी ताकत क्या है तो उन्होंने कहा था कि हमारे देश की सबसे बड़ी ताकत है युवा, युथ, बट अगर ये युथ के पास अगर एक बिजन नहीं है, अगर कोई एक लच नहीं है, तो ये युवा बेकार है, ये हमारी सबसे देश की बड़ी कमजोरी होगी अगर इस देश के युवा के प यानि कि आप जब भी इस वीडियो को देख रहे होगे जब जागो तभी सवेरा तो ये वीडियो सभी के लिए अमेशा काम आएगा अब यहाँ पे जो है हमारे देश में कहीं सारी प्रॉब्लम्स हैं और उनकी समस्याओं को मैं point by point बताऊंगा और उससे इस्टुडेंट्स को बहुत कुछ सीखने मिलेगा हमारे देश की समस्याओं क्या हैं बिरोजगारी, violence हिंसा होती रहती हमारे देश में सबसे बड़ी चीज है बिरोजगारी इस पे भी बात करेंगे हमारे देश में हिंसा कहीं युवा जो है हिंसा में फस जाते हैं कट्रवाद, कोई भी आता है नेता कूटा वो बढ़का के चला जाता है, बढ़क जाते हो और नसा, देखी नसा बेकार नहीं है हेल्थ को जो आपकी डिस्ट्रॉई करे या आपकी पावर को डिस्ट्रॉई करे वो नसा बेकार है टीचर्स के खिलाप आप उल्टा सीधा बोलते हो ठीक है किसी बिचार धारा को आप गलत बताते हो या बिचार धारा के लिए वाइलेंस करते हो गलत है धर्म के आदार पे आप लड़ते हो अपने धर्म के लिए जीते हो धर्म के लिए मरते हो आगे बात करेंगे आप जातिवाद को सपोर्ट करते हो कास्टिजम करते हो आगे बात करेंगे आप छेतरवाद को सपोर्ट करते हो कि यह हमारा यह तुमारा ऐसा वाइसा आगे बात करेंगे आप भासावाद को सपोर्ट करते हो लिंगिस्टिक के हम ये भासा हिंदी भासा बोलते हैं अंग्रेज वाले बेकार हैं या आप अंग्रेज बोलते हो तो हिंदी वाले बेकार हैं मराथी बंगाली गुजराथी बंगाली अड़ी उडिया तमील तेलगू मलयालम, कन्नल जो भी भासा आप बोलते हो उस पे आपको प्राउड है अच्छी बात है इन सभी मुद्दों पे जो है हमारे युवा अक्सर गीरा रहता है वो मुद्दे हैं बेरोजगारी इनसा, कट्रवाद, बढ़काना, नसा, टीचर्स बिराज, बिचारदारा, धरम, जातिवाद, छेतरवाद, भासावाद इतने सारे मुद्दे हैं हमारे देश में और जिन पर युवा अमारा आए दिन फसा रहता है क्या युवा ऐसा होना चाहिए मैं आपसे सवाल पुछता हूँ तो चलिए इस वीडियो को point by point start कर लेते हैं सबसे पहले बात करते हैं number 1 point की जिसका मतलब है कि education जरूरी ही क्यों है क्यों education हर बेक्ति को educated होना चाहिए और education और धर्म क्या साथी में है तो मेरा यह समानना है हाँ, दरसल जो धर्म के पंडित होते हैं जो प्रचार होते हैं, जो आचार होते हैं, जो कथाकार होते हैं, जो धार्मिक बातें करते हैं, यदि उनके हम धार्मिक बातों को बाहर निकाल दें, यदि उनकी धार्म की कटरता है, यानि धार्म का प्रचार को बाहर निकाल दें, देखिए धार्म का सबसे पहले तो आपक का दर्म है पढ़ना धर्म ब्यक्ति ब्यक्ति पर निर्वद करता है धर्म का मतलब है कुछ ऐसे कोड़ कोड़ ओप कंड़क्ट जो हर किसी को फालो करने चाहिए यानि कि एक अच्छी लाइफ कैसे जी जाए यही हमारा धर्म सिखाता है यह जो धर्म की देफिनीशन हमारे पंड़िता चार्र करते हैं और जो जो मौलवी, मौलाना यी सब करते हैं इनकी देफिनीशन वो बिल्कुल संकील है नैरो हैं हमें अपनी definition बदलने के जरूर नहीं है हमारी definition क्या है कि कुछ code of conduct जो एकदम healthy हो जो आपको जीना सिखाएं जो आपको जीने की सिच्छा दें जो आपकी life को जो है mentally spiritual upliftment करें वही धर्म है और यही हर एक कथाकार जो एक अच्छा पंडित होता है यानि कि आप education जरूरी नहीं teacher से ही लो जरूरी नहीं आप किताबों से ही ली जाए जरूरी नहीं कि आप किसी ब्यक्ति से ही लें वो किसी से भी मिल सकती है education का source कुछ भी हो सकता है मैं बहुत wide definition बता रहा हूँ education कहीं से भी मिल सकती है अगर धर्म का ब्यक्ति अगर को आपको डेली जो है कता सुनाता है उससे आपका mental appointment करता है तो वो भी ठीक है अब बात आती है कि education से क्या हो सकता है तो यहाँ पर मैं आपको बहुत basic बात बताना चाहूँगा कि धर्म education यानि कि सिच्छा पा करके ग्यान प्राप्त करके इस द में लोग भगवान बन चुके हैं सिर्फ education की बदौलत यानि कि education कितनी powerful है जी हाँ आप student होंगे यदि इस वीडियो को देख रहे होंगे आप नहीं समझ पा रहे होंगे इसकी ताकत को आप ज़रा सोच के देखिए जब कोई सी ब्यक्ति के पास बहुत जादा education होती है हम उसका mental level है जो जादा सोच सकता है बड़ा सोच सकता है उसका mental level जादा है जो जिसका दिमाग बहुत पास चलता है उसका mental level जादा है यानि कि education से ब्यक्ति जाब तो छोड़ो भगवान बन सकता है जी हां लेकिन आगे बात की जाए कि education का और भी कोई मतलब होता है जी हां art of understanding भी हम education को कह सकते हैं यानि कि समझने की कला और जो बेखती जितना अच्छा से समझेगा वो उसकी समस्याओं का निदान भी वैसे ही कर पाएगा यानि कि जब आपके अंदर education से understanding ही नहीं आएगी तो आप समस्याओं का समधान कैसे कर पाओगे समस्याओं का समधान समझने के बाद ही होता है और क्या education का मतलब है education का मतलब एक और है कि application of knowledge आप अपनी application of knowledge is called education यानि कि अपने ग्यान का प्रियोग आपके अंदर कितना amount of knowledge है does not matter आप उस amount of knowledge का कितना प्रियोग की बेतरीन कर लेते हो आपके पास हतियार 47 से matter नहीं है आप चलाने वाले कितने बेतरीन हो मतलब आपका amount of knowledge matter नहीं करता है आप उसका प्रियोग कितनी गतरनाक तरीके से करते हो ये जो है understanding से आता है education से आता है जिसमें जो है वो आप एक दिन में नहीं गेन कर लोगे आपको निरंतर जो है दो तलवारें चलानी पड़ेंगी एक जो है आपको वैराग दारन करना पड़ेगा मतलब आपको कोई भी लालाच में नहीं फसना है एकदम वैरागी बनना है देखिए मेरे जो है गुरु जी कहा करते थे बिद्यारती जीवन तफस्या का जीवन होता है और जब तक आप वैरागी नहीं बनोगे एजुकेसन आप गेनी नहीं सकते हो और दूसरा है निरंतर प्रयास कांटिनू एक्सरसाइज यदि आप प्रयास करना बंद कर दोगे वैरागी नहीं रहोगे तो आप एजुकेसन गेन नहीं कर सकते हो बिद्यारती जीवन तफस्या का जीवन है तीसरी बात क्या पढ़ा जाए और कितना पढ़ा जाए बड़ा बहेंकर प्रशना है कि कई बार क्या होता है बच्चों को पैसों की जुरूत पढ़ती है तो उन्हें नोकरी भी करनी पढ़ती है आई मैं जहूं आपको मना नहीं कर रहा हूं नोकरी करने से आप जो है सबसे पहले एक-एक कोशन को लेता हूं क्या पढ़ा जाए अभी मेरा टापिक बनी चला है एजुकेशन क्यों करनी चाहिए क्या पढ़ा जाए तो देखिए जिसमें भी आपको अच्छा लगता हो जो भी सब्जेक्ट आपको अच्छा लगता हो जिस भी सब्जेक्ट में आपको मास्टर बनना हो जिस भी subject के आपको दुरंदर बनना हो अब ये आप कैसे decide करोगी कि आपकी subject में आपका मन लगता है कि subject के आप दुरंदर बनना चाहते हो यानि कि आपका aptitude क्या है तो ये मैं आगे आने वाली वीडियो में अभी मैं बात करूँगा आगे मुद्दा मेरा है कि ये भी है कि आप अपना aptitude कैसे decide करोगे तो जिस भी field में आप मारत हासिल करना चाहते हो उसी में पढ़ना चालू कर दीजिए सवाल ही है कि कितना पढ़ा जाए तो देखिए सवाल ही गलत है सिच्चा जो है न वो जीवन की जब तक अंतिम सांस है आपकी तब तक काम आएगी यानि कि जब तक आप मरोगे नहीं तब तक आपको सीखना पड़ेगा और यदि आप नहीं सीखना चाहते हो तो जो है आप अपनी healthy life enjoy गेजिए आराम से सीखिए सिच्चा सिर्फ किताबों से लेना मतलब नहीं है हो सकता है बुड़ापे तक सीखो जरूरी नहीं मैं किताबों से सीखिनों का कह रहा हूँ आप mobile से सीखिए आप telephone से सीखिए आप smartphone से सीखिए आप दूसरों के साथ काम करके सीखिए आप दूसरों की गालियों से सीखिए, आप दूसरों के क्रिटिसाइज से सीखिए, आप दूसरों के अनभों से सीखिए, आप जो स्कॉलर्स मर चुके हैं, जो बिद्वान मर चुके हैं, उनकी बायोगराफी से सीखिए, आप तमाम सुत्रों से सीख सकते हो, सीखना कभी मत बन्द कीजिए और यो दुनिया आपको उमेशा सिखाती रहेगी तो शीखना आपको कभी नहीं बंद करना है यहां आप पारलेल भी कर सकते ओ, आप जॉब भी कर सकते हो सीख भी सकते हो बट आप यह कहो कि कब तक सीखना है तो जिंदगी भर सीखना है यह यह आप बेहतरिन know that they know very few आगे बात करी जाए तो क्या education इस पर्याप्त है यानि कि education अगर हमने हासिल कर ली तो क्या हमारा जीवन चल जाएगा तो मेरा जवाब ना education आपको कभी कभी boring लगने लगेगी उस समय कौन काम आएगा उस समय काम आएगी आपकी skill देखिए आज जवाना digitalization का है, आदुनी की क्यारण का है modernization का है आज एदि आप जो है आपके पास education तो है बड़ आपके पास skill नहीं है तो आप बेकार हो, जैसे माल लिजी आपको computer की knowledge बहुत अच्छे से है theoretical knowledge, बड़ आपके पास practical knowledge नहीं है तो बताओ काम आएगी कभी नहीं आएगी, यानि की आपके पास education के साथ साथ एक कला भी होनी चाहिए एक skill भी होनी चाहिए एक art भी होनी चाहिए तो आपको हर कोई व्यक्ति आराम से जाब दे देगा, और ये देश में बेरोज़ारी ही कतम हो जाएगी यानि की आपको सिर्फ वेजुकेसन ही नहीं लेना है आपको सिर्फ theoretical ही पड़ना है आपको practical भी पड़ना है तक आपका mental upliftment भी हो साथ में physical upliftment भी हो तक की आपमे एक talent भी आए और आपमे एक skill भी आए तकि आप जो है अपनी skill पे काम करके कहीं पे job प्राप्त करो और फिर उस job से जो है जो आपने अपने जिन्दगी बर में सीखा था उसको जो है practical करो practical करने के बाद आपके पास जो real experience आए उनसे आप जो है master बनो क्या बात है तो ऐसे जो है education हमारे देश में बहुत important है लेकिन यहां पर सबसे पहले बात यह आती है कि education क्या अपने लिए पढ़ी जाए या दुनिया के लिए पढ़ी जाए तो मेरा ऐसा मानना है कि सबसे पहले जो है आप जब student life में होते हो सबसे पहले स्वार्थी बनो यानि कि सबसे पहले अपना सोचो जब आप एक level पे balance हो जाओ यानि कि जब आपको जो है इतना आपके पास पैसा हो जाए इतना आपके पास अगर आपके पास हो जाए पैसा या माली जी जितना भी आपके पास minimum level हो जाए तो आप परमार्थ पे काम करो आप कहोगे सर परमारत पर कैसे काम किया जाए मेरा तो मन है मैं इस कारपियो लूँ फरारी लूँ और मर्सेडीज लूँ BMW लूँ Audi लूँ इस ब्रह्मान पर कब जा करूँ तो मेरी महतोकांचा कब खतम होंगी ये मुझे कब पता जलेगा तो देखी मैटरलिस्टिक जो चीजें होती है वो आपको कभी भी जो है खुसी नहीं दे सकती है यानि कि आपको जब एक लेवल पे आपको लगे कि आपका रोटी कपड़ा और मकान तैय हो चुका है अब आपको कोई जरूरत नहीं है तो आप कुछ परमार्थ के लिए भी काम करो यानि कि जो सुसाइटी ने आज तक आपको दिया उसका कुछ रिटर्न किया जाए वन्ना मैं देखता हूँ इतने करोलबती लोग हो जाते हैं और जिंदगी पर अपनी बस पालन पोसल में लगे रहते हैं और अमेशा उनकी इच्छाएं नहीं पूरी होती है आपका फर्ज है कि आपको सुसाइटी ने कुछ दिया है आप कहोगे नहीं तो मैंने तो जिंदगी पर जो आए अपने पैसे से कमाई की है मैंने अपने दम पे सब किया है अपने दम पे मैं इतना बड़ा इंसान बनाओ नहीं आपकी जिंदगी में मैं बता दूँ सुसाइटी कहां थै यदि एक दूद वाला आपके गर पे ना आता तो आपको डिस्टर्बेंस पर क्रियेट होती अगर आपके गर पे पानी ना आता तो डिस्टर्बेंस क्रियेट होती यदि आपका कोई काम ना होता सरकारी दफतर में तो डिस्टर्बेंस क्रियेट होती यदि आपको समाज गाली देता तो भी डिस्टर्बेंस क्रियेट होती यदि समाज आपको सबजियान अगर पे आके देता तो भी disturbance के लिए create होती यदि आपको teacher ना पढ़ाने आता तो भी disturbance के लिए होती यदि आपकी माजी जो है आपके लिए खाना ना बनाती तो भी disturbance के लिए होती यदि आपकी पिता जी आपको पैसे ना देते तो भी disturbance के लिए होती और आपने कैसे कह दिया या फिर जो ब्यक्ति आपको धोका न देते, आप कैसे सीखते, जिन ब्यक्ति उन्हें आपको क्रिटिसाइज ना किया होता, आप कैसे सीखते, यानि कि इस जो आपकी personality है, इसके build-up में पूरे समाज का युगदान है, इस दिमाग से बिलकुल निकाल दीजिए, कि इसमें सिर परमार्थी बनीक, इसमेक बात कर लेते हैं, दूसरी समस्या पर, या दूसरा मंत्र मेरा क्या है, दूसरा मंत्र है, आप experience करने में मत गबराईए, इदि आप से गलतियां होती हैं, आराम से केजिए, जितने होती हैं, उतनी होती ह yani कर लिए, जीतना ज्यादा यादी आप सी एंइसेंजोसर में कुणतागा कि मैं फॆदेस्सCH सब्सक्राइब how to do आप या ऐसे सब्सक्राइब क्या हुए execution द्सक्राइब है medel खर्टी हुआ मैं या फैनली हुआ फैलनी उवा मैंनेब्स वह एक हजाद तरीके जान लिए हैं जो काम नहीं करते हैं आपको गलतियां तो करनी है, बट उनको note down करिए, कि आपने गलती की, इसके positive consequence क्या हुए, negative consequence क्या हुए, और इनसे हम क्या सीख सकते हैं, लेकिन दुबारा गलती वो नहीं होनी चाहिए, यह याद रखिए, गलतियां खुब कीजिए, part खुब कीजिए, ताकि आपके पास एक experience आए, और आपको एक पता चले, आगड़ा पता चले, किया यह काम करता idea या नहीं करता है, गलतियां कीजिए, बढ़ repeat मत कीजिए, यह दूसरी नंबर है, जिसमें मैं आपको यह भी कहना चाहूँगा, कि आप दूसरों की गलतियों से सीखिए, आप अच्छा दिमजिंद होता है, कि तरह तरह की, जो case study होती है, जैसे माली जी की पचास plane crash हुए, अगर आप उन पचास plane crash की, अगर पूरी case study पढ़ोगे, तो आपको पता चलेगा, उसके पीछे उनकी क्या गलतियां थी, क्या उनके पीछे consequence थे, क्या उनके पीछे pros and cons थे, जिसके कारण जो है, व आप दूसरों की case study से कुछ अपने लिए सीख सकते हो, क्योंकि आप जब तक फाल्ट करोगे, mistakes करोगे, experience करोगे, तब तक आपकी बुढ़ोती आ चुकी होगी, इसलिए सबसे अच्छा क्या है, दूसरों की गलतियों से case study से सीखिए, जो Harvard और Cambridge University में की जाती है, और इनी ग करीका है, जिससे आप अपना aptitude बता कर सकते हो, तीसरी चीज की अगर बात की जाए, तो तीसरी चीज है, कि आप अपना aptitude कैसे पता करें, यानि कि आपको क्या अच्छा लगता है, या कैसे पता करें, ये देखिए, एक student मैं देखता हूँ, कि वो high school intern में पहुंच जाते है या बड़े-बड़े हो जाते हैं, बुले-बुले, उन्हें यही नहीं पता रहता है कि मुझे करना क्या है, तो देखिए, ये बहुत बिचित्र subject है, कि आपको कैसे पता किया जाए, कि आप जो है, क्या करना चाहते हो, आपको क्या पसंद है, बहुत जो है, ये बहुत ही डिपिकल्ट टास्क है कि स्टुडेंट के लिए, कहीं बार इस्टुडेंट देखता क्या है, कि सामने का किसी ब्यक्ति को देख लिया, आई, इस, ये माल लिजिए, कोई डॉक्टर, इंजीनियर, ये जे, नीट, ब्यक्तियों के जो है, आज कली status भी वायरल होने लगे हैं इनको देख करके एक student अपनी जो है अभिवरत्ती बना लेता है aptitude बना लेता है बड़ मैं आपको बताना चाहूँ कि ऐसे आपको decide नहीं करना चाहिए कि आपको क्या पसंद लगता है सबसे पहले तो आप mistake कीजिए जैसा कि मैंने दो number में बताया तीसरे number में मैं आपको बताने बाला हूँ कि आप अपने aptitude कैसे बता करोगे जब आप ये बहुत सारी experiment कर रहे होगे अपनी जिंदगी पे ये गलतियां कर रहे होगे तो आपको पता लग जाएगा कि आपको क्या अच्छा लग रहा है क्या बुरा लग रहा है ये आपका mind खुद ना खुद कुछ बताएगा और जब आपको पता चल जाए कि आपको क्या पसंद है तो देखिए सबसे पहले जो है aptitude तो आपने पता कर लिया अपने आपसे ये पूछिए कि आप दुनिया में कुछ बढ़ा करना चाहते हो ये छोटे में एक हुषो जैसे इस दुनिया में दो प्रकार की लोग होते है एक अपनी फिल्म का देख अपनी जी अपनी जो है family परिवार अपने ये बारे में सोचते हैं दूसरे ऐसे होते हैं जो बहुत करानतिकारी टाइप की लोग होते हैं जिनको मैं नाम देता हूँ Nationalist या Universal Approach, यह वो वेक्ति होते हैं जो परमार्थ के लिए पैदा होते हैं, जो सिर्फ अपने अपने फैमिली के बारे में नहीं सोचते हैं, कि हमारे बीबी बच्चे बस इसके बारे में सोचे हैं, दूसरे होते हैं Nationalist, देखिए जो अपने बारे में सोचते हैं, मैं उनके खिलाप नहीं हूँ, जो अपने बारे में सोचते हैं अच्छी बात है, अब अपने बारे में सोचते हो अच्छी बात है, अपने फैमिली बारे में सोचते हो अच्छी बात है, यह थोड़े संकीड विचारदारा के लोग होते हैं, नेरो माइंड से के जिनने बस अपने समाज जो ब्ह Fox सामाज बांकी जिन्दा रहते हैं समाज इनकी इजस्द करता है। मरने के बाद इंशत करता है। लेकिन ये काफी फैमस लए पाथे प्रसली नहीं हो पाते हैं और इनकी ख्याती जो है दूर दूर तक नहीं पहल पाती एंहें उनकी ख्याती बहुत जल्डी नश्ट हो जाती है वीयसे दूमिल हो जाते हैं जैसे माटिमेंकी बॉड़ी और तो ऐसे लोगोंको माई केटिसाइज ने कह रहा हूँ मैं बस इतना कहना चाहूंगा कि ऐसे लोग हमारे देश में citizens कहलाते हैं नागरिक यानि कि इनको मैंने नाम दिया है citizens का यानि कि आम लोग हैं लेकिन इनको भी वैसे ही रहना चाहिए healthy रूप से मतलब इनकी बज़े से अगर किसी समाज में किसी ब्यक्ति को परसानी नहीं होती है अगर ये पढ़ा लिखा ब्यक्ति है educated ब्यक्ति है तो मुझे पूरा बरोसा है ये समाज के लिए अच्छा काम करेगा और अपने बच्चों को जो है या दूसरें के बच्चों को पढ़ाएगा और समाज इनको अच्छी नजरों से दिखेगा और एक पढ़ा लिखा ब्यक्ति समझेगा इन्हें मैंने citizens का नाम दिया है जबकि जो परमार्थी लोग हैं जो इस vision के साथ पैदा होते हैं इस दुनिया में कोई करांतिकारी काम करना है universal काम करना है nationalist तरीके से ये ब्यक्ति होते हैं जो अपने देश को इस दुनिया को ऊपर देख देखना चाहते हैं मानो समिता को ऊपर देखना चाहते हैं कुछ बढ़ा करना चाहते हैं इतिहास के पन्नों पे दर्जोना चाहते हैं तो उनको जो है सबसे पहले ये पता करना है कि उनको पसंद क्या है फिर उनको पसंद है उसके बाद ये पूछे है क्या क्या ये समाज क के लिए नापसंद बन जाए और उसको जो है लीगल रूप से गलत हो लीगल तरीके से अच्छी पसंद आपकी होनी चाहिए वो समाज को भी बेनी फीटे कर दे रही है तो आपका परमार्थी काम है और आप अपने आप से ये पूछिए कि जो काम आप करने जा रहे हो क्या व ये पूछिए कि आपने आप से कि आज से 20 साल पहले सबसे दुनिया का मेरी सक्स कोन था आप कोगे सरह में क्या पता तो आपने क्या देखा कि इस दुनिया में पैसे से ब्यक्ति इतना पावर्फुल नहीं बन सकता है एक राजा भी जो है अपने कारें की बदूलत याद कि किया जाता है अपने माइंड के बल पर याद किया जाता है एक बुद्धिमान व्यक्ति जो है वो भी अपने तरक से याद किया जाता है अपने लाज के से याद किया जाता है अपने यूनिवर्सल लाज से याद किया जाता है लेकिन इस दुनिया में यदि आपके पास पैसा है तो आपको हो सकता है 100-200 साल याद कर लिया जाये मेरे साफ से तो नहीं कोutके करता है बहुत ही बड़ा अगर ताकतबर आ पहों जा ऐ будете लेकिन इस दुनिया में कोई याद किया जाता है सालों साल तो वह है राजा जो यह राजा दीखी राजा यात क्यों किया थामस एलवा एडिसन का नाम सुने होगे और निकोला टेसला का नाम सुने होगे सर आईजेक नूटन का नाम सुने होगे ये सारे लोगों को क्यों याद किया जाता है आज 400 साल पहले आये थे नूटन बढ़ उनका नाम तो आज किताबों वे ऐसा ही अमर है जैसा उनकी प्रि मस होना है और देखिए हमेशा याद रखिए जो अपने लिए सोंचते हैं उनको समाज भूल जाता है जो इस्टुडेंट दूसरों के लिए सोंचते हैं जो कुछ समाज के लिए करना चाहते हैं जो अपने देश के लिए करना चाहते हैं उनको सदय व्याद किया जाता है और पॉइंट है आप एक rational ब्यक्ति बनिए तार्किक ब्यक्ति तार्किक ब्यक्ति कौन ब्यक्ति होता है जो ब्यक्ति डेटा के अधार पर बात करे एविडेंस के अधार पर बात करे प्रूब के अधार पर बात करे यहां पर ध्यान बात यह रखनी है कि आपको तर्क के अधार पर बात करना है evidence के अधार पर सबूत होना चाहिए data होना चाहिए तब अपनी बात को बोलिए यदि आप इस्टुडेंट हो और आप ऐसे हवावाई बातें करते हो किसी की सुनी सुनाई बातों में बैक हवाई में आकर के बात बोलने लगते हो तो आप एक अच्छे श्टु का है तो उसका logic को स्विकार करना भी सीखो यह कि स्टुडेंट की अच्छी पैचान होती है कि जहां पर आपको लगे कि सामने वाला ब्यक्ति का आर्गुमेंट या logic आप से बेतर है तो उसको स्विकार कीजिए बिना जीजक स्विकार कीजिए अपने इवो को साइड में र रेट रटना है एको रेट नहीं पत रटना है बस एक अकड़ा रखा किजिए मन में कि 60% था ठीक अगर 3060 है तो साट कर लो अगला पॉइंट में बात करता हूं अगला पॉइंट है जो सबसे जरूरी है आपको समझना कि इस दुनिया में जो है कुछ भी सत्य नहीं है जी ह आप कहोगे सर सुवर्द तो पूरफ से निकलता है अरे यार पूरफ अत्तुम थोड़ा बुद्धी लगाओ देखिए इस दुनिया में कुछ भी सत्य नहीं है मेरी बात को समझ लो मतलब आप कहोगे सर मतलब आप यह वीडियों बोल ले यह भी क्या सत्य है हो सकता है मेरा यह माइंड आप माल लीजिए कि इस दुनिया में कुछ भी सत्य नहीं है सत्य कब होता है जैसे लोग कहते हैं कि जोट नहीं बोलना चाहिए मैं कहता हूँ टाइम और नेचर पर क्रती क्या है और टाइम क्या है उस पर डिपेंड करता है कि इस दुनिया में सत्य क्या है या दोपार में सत्य है कि सूरज उपार रहेगा यानि कि टाइम एंड नेचर पर डिपेंड करता है कि इस दुनिया में टूथ क्या है और दुनिया में टूथ कुछ भी नहीं है और हम क्या समझते हैं कि डॉंट एंग्री ओन मायन सेक्षन अंडर एंडर और सिच्वेशन हम क्या सुचते हैं कि अगर कोई बेक्ति एगर कोई काम कर रहा है जैसे मान लीजिए कोई बेक्ति चोरी कर रहा है तो हम सुचते हैं कि वह बेक्ति चोरी कर रहा है या मान लीजिए देखिए मैं आपको एक्जामपल लेकर दिखा रहा हूँ कि जैसे मानली जी आपके सामने कोई बेक्ति आया और किसी बेक्ति को गोली मारकर भाग गया आपने देख लिया आपने कहा सर यह तो सत्य है और इसमें आप कैसे जो है मना कर सकते हो कि सत्य नहीं है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो आपको दिखता है वो होता नहीं जो होता है वो दिखता नहीं जैसे जैसे इसका मतलब यह है कि जिस बेक्ति ने गोली मारी थी हो सकता है कोई बेक्ति साइड से कहे रहा हो कि अगर तुमने गोली ना मारी तो हम तुम्हारे गोली मार देंगे इससे आप क्या समझे कि इस दुनिया में कुछ भी सत्य नहीं है और इस बात को जितनी जल्दी आप समझ जाओगे उतना ही आप के लिए बेतर होगा यानि कि थोड़ा प्लियूरेस्टिक अपरोच लाईए समझे अपने माइंड में कि इस दुनिया में जो दिखता है उसके पीछे समझने की कोसिज कीजिए आपको जो दिख रहा है उसके पीछे क्या intention है क्या mind upset काम कर रहा है उसको समझने कोसिज कीजिए हमेशा जो उमें दिखे उस सत्य जरूरी नहीं है सत्य डिपेंड करता है टाइम एंड नेचर पे यह बहुत बड़ी चीज है मैं जो आपको बता रहा हूँ दिमाग में डालिए इस भी विचार कीजिए इन पॉइंट को नोट करते जाएए नेश्टी चीज मैंने आपको बताना है कि सीरियस मत बनिये सिंसियर बनिये मतलब देखिए दुनिया जो है न वो दुखों से बरी हुई है अब दुनिया जब दुखों से बरी हुई है यह मात्मा बुद्ध ने कहा था वर्ल्ड इच फोल आप सौरो और हम लोग हमेशा के चकर में रहते हैं कि कभी हमें सुख मिल जाए दुनिया जो है न वो दुखों से बरी हुई है और यह आपको सुख चाहिए तो समसान में चले जो सब 21 सांथ पड़े हुए है यानि कि दुनिया में जो सुख है न वो सुख है नहीं आप फालतों में चक्कर में पड़े हुए हो कि नौकरी लग जाएगी तो आपका दुख दूर हो जाएगा कुछ दूर नहीं होने वाला है आप चाहो तो इस्ट्रगल प्राइवेट भी कर सकते हो आप चाहो तो इस्ट्रगल अपने खुद का उद्धयम करके कर सकते हो इस दुनिया में struggle कभी खतम नहीं होगा struggle कतम होगा तो मरने के बाद यहनि कि आपको अपनी life को जो है sincere बन के enjoy करना है ना कि serious बन के enjoy करना है sincere बनिये, serious मत बनिये यदि आप enjoy भी करते हैं तो ऐसा केज़े जिससे किसी दूसरे की freedom को बादा ना पहुंचे जैसे मैं आज कल के बच्चों को देखता हूँ तो वो इतने बत्मीज जैसे जो है मैं देखता हूँ कि वो अपने मताज पिता की दौलत पर पैसे उड़ा रहा है कहीं कुछ smoking कर रहा है कुछ कर रहा है और इतनी बत्मीजी जो है इसकूल कालेजे में दे रहा है यह सब उनके अच्छे लच्चन नहीं है एक अच्छा स्टूडेंट हमेशा सीरियस रहता है और अगर वो मौज मस्ती करता वही है तो उससे किसी दूसरे की फ्रीडम अफेक्ट नहीं होती है और वो एक तरीके से हेल्दी कॉमेडी करता है हेल्दी तरीके से जो है अपनी लाइप को उन्जोई करता है एक हेल्दी भी होता है उन्जोई करना एक अन्हेल्दी भी होता है जो किसी दूसरे को अफेक्ट करे समाज में गलत मैसिज इस्प्रेड करे यह unhealthy होता है समझे तो healthy तरीके से sincere रहो serious ज़्यादा बनने की जुर्ण नहीं है इतना ज़्यादा life problematic है नहीं जितना आप समझते हो बस आपके पास समझ नहीं है अपनी जीवन की दूसरा चीज की अगला number जो है मैं number अप count नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं बोल चुका हूँ मैं बस number अगला अगला बोलता रहूँगा अगला number है don't trust on anyone यह देखिए दुनिया की सबसे बड़ी गलती है जो अक्सर student करते है यह दुनिया का सबसे बड़ा फर्मूला है मैं आपको बता दूँ हम लोग क्या करते हैं पूरी जिंदगी में जो है दुनिया पर trust करते हैं कभी माता पिता पर trust करते हैं कभी भाई पर trust करते हैं कभी बाहन पर trust करते हैं कभी दोस्त पर trust करते हैं कभी गुरु जी पर trust करते हैं कभी टीचर पर trust करते हैं हर व्यक्ति पर ट्रस्ट करते हैं इवन आप मेरा वीडियो भी देख रहे होगे मुझे भी ट्रस्ट मत करो मतलब ट्रस्ट तो सभी पर करो बट आँख बंद करके नहीं इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति अगर कुछ भी बोल ला होता है तो जरूर उसके पीछे उसका जो है mind of level काम करता है मतलब मैं यदि आपको ऐसा कुछ बोल ला हूँ आज ये वीडियो बना रहा हूँ तो इसके पीछे भी मेरी कुछ सोच है क्योंकि मैं किताबों का बबोड़ा फैन हूँ हो सकता है इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और अपनी राय में रख रहा कोई भी वरोसे मंद लाइक नहीं है हर भ्यक्ती दोखेवाज है're वेक्ति आपसे जो है आपका नहीं है आपकी योगता का है आपके उपयोगता का है आपसे नहीं आपके पोजीषन पद का सट्था इसका प्रयोग करना चाहता है यह बात आप जतनी जल्दी समझ जाओगे उतनी जल्दी आप फाइदे में रहोगे इस दुनिया में कोई भी बरोसे लायक नहीं है यही हमारे डिप्रेशन का कारण भी अंत में बनता है आप डिप्रेशन में चले जाते हो अम मैं आपसे क्या कह रहा हूँ कि आप ट्रस्ट ही मत करीजी किसी पर किसी पर भी ट्रस्ट मत कीजीए यदि आप किसी किताब को पढ़ते हो उस पर भी ट्रस्ट मत कीजीए तो आप कोई के सर पढ़ें क्यों देखिए यहाँ पर वो कांसेट लागू होता है कि सुनो सब की करो मन की मतलब आप अपनी बुद्धी लगाईए किसी के अंदभक्त मत बनिये कि कोई विविक्ति आया आपको अंदभक्त बनाके चला गया बेखूब बनाके चला गया कोई किताब अगर हिष्ट्री की पढ़ रहे हो तो आप यह समझे कि हिष्ट्री लिखने वाला भी को हिष्ट्री कार है उसका भी माइंड किसी रूप से काम करता है तो समझिए कि वो अपने माइंड से आपको क्या सिखाना चाह रहा है कहीं ऐसा तो नहीं आप उस हिस्ट्री कार की आप उस इतिहास कार की किताब के जो है तरीके से बनना चाहो जो इतिहासकार अपनी किताब के माद्देम से दुनिया को सिखाना चाह रहा था ऐसा तो नहीं आप उसी के मन से चल पड़े और आप बड़े बड़े तर्क देने लगे कि उस किताब में ये लिखा है मेरी बात हमेंसे अधर किये किताब कोई बगवान ने नहीं लिखिये बस पढ़िये, समझ हीए एक डाइमेंजन लीजिए एक नया मुकाम हासिल किजिए अपने माइंड में एक नया तरीका पता किजिए सुनिए ताकि आपके पास तर्क हो और आप जो है एक नई dimension अपने mind में जुटा पाओ इसलिए किताबों को पढ़िए लेकिन किताबों के अंदबक्त मत बनिए इस दुनिया में किसी का भी अंदबक्त मन बनिए किसी पर भी बरोसा मत कीजिए चाहें जो भी बेखती इस दुनिया में हो मैं भी आपके जो भी हो लेकिन हाँ यहांपे मैंने बरोसा करने को का है इसका मतलब यह नहीं कि आप अपने माता पिता को अभेलना करने लगें उनको निकाल दें या पर इसा बोचा करने लगें नो वो आपका धर्म है मैंने आपसे क्या कहाता वीडियो के स्टार्टिंग में अपने धर्म को मत बूलिए समझे आप एक स्टूडेंट है साथ में जो है एक मतापिता के पुत्र भी या पुत्री भी है तो उसका भी फालो कीजिए यह आपका धर्म है, धर्म को नहीं बूलना है समझे आगे बात किया जाए लेकिन ट्रस्ट किसी भी मत कीजिए आगे का पुइंट है पाप से द्रणा करो पापी से नहीं, क्या लाइन है मतलब आप किसी के बिचारों से अगर सायमत नहीं है तो आप उसके बिचारों से नफरत कीजिए मैं तो कहता हूँ नफरत ही मत कीजिए इग्नोर कर देजिए उसको आप किसी से गुस्टा जो है बदला मत लीजिए उसको इग्नोर करना सीखिए हम लोग क्या होते हैं सस्ते आकड़े में बदला लेने चले जाते हैं आपको बदला दला नहीं लेना है इग्नोर कर देना है आपको किसी के बिचार अच्छे नहीं लगते हैं तो उसको बिचारों से काटिए ना आप उसको मारने पर क्यों उत्तला आते हो जैसे मालीजे आपको मेरे बिचार अच्छे नहीं लग रहे तो इसका मतलब यह थोड़ी ना कि आप मुझे गोली मार दोगे यह मातमा गांदी के बिचार ना थूराम गोट से को अच्छे नहीं लग रहे तो यह थोड़ी ना कोट से उसको मातमा गांदी को गोली मार देंगे आप बिचारों से सैमन नहीं है तो बिचारों को काटने की छमता रखिए न अपनी दिमाग से बिचारों को मेरे काटिए आप मेरे तरक को काटिए यह आपके पास आउकात नहीं है तो आप मारने पर आ जाते हो यह आपके पास student के अंदर ताकत होनी चाहिए कि किसी के बिचारों को बिचारों से ही काटिये बिचार कभी नहीं मरते धर्म कभी नहीं मरता यह हमेसे याद रुकिये आप बले ही मर जाओ बट हम जो है हम हमेसा बिचारों से लड़ना चाहिए हमें ब्यक्ति के माइंड को परिवर्तन करने का चमता रखना चाहिए ना कि हमें उस ब्यक्ति को ही मार देना चाहिए ये चीज एक स्टुडेंट को जरूर पता होनी चाहिए अगली बात हमारे देश में बेरोजगारी बढ़ रही है और इस बेरोजगारी में जो है सरकार जिम्मेदार है सरकार पूरी तरीके से जिम्मेदार है हाँ कुछ हद तक सरकार जिम्मेदार है लेकिन वो जिम्मेदारिता बहुत कम है इसमें सबसे जदने जिम्मेदारी है तो आपकी है क्यों आपकी जिम्मेदारी है इसके पीछे जिम्मेदारी आपकी ये बनती है कि आप अनपड क्यों रहे गए आपके पास यदि देखिए मैं आपे अनपड को पहले परिवासित कर दूँ अनपड़ता का मतलब ये नहीं होता है कि आपके पास कितावी ग्यान नहीं है अनपड़ता का मतलब यह होता है कि आपने जिन्दगी में कुछ सीखा नहीं आपके पास कोई स्किल भी नहीं है आपके पास कोई सब्जेट का नॉलिज भी नहीं है आपके पास कोई ग्यान ही नहीं है आप जो है एक ब्यर्थ की ब्यक्ति हैं जिनको जो है किसी भी topic, किसी भी expertise, किसी भी field की expertise ही नहीं है, मतलब अपनी जिंदिगी को बरवात करते ही चले आए, इस कारण से आपको कोई job भी नहीं देता है, इस देश में job लेने वालों की कोई कमी नहीं है, job आज भी इस देश में उतनी ही है, जितनी कल थी, हाँ, competition बढ़ा है, तो competition बढ़ा है, तो उसका आप अपना level बढ़ाई है न, मैं आपसे क्या कहता हूँ, जिंदिगी भर सीखना है, यह level ही तो बढ़ाना है, यदि आप समय के साथ अपने आपको परिवर्दित नहीं करोगे, तो समय आपको परिवर्दित कर देगा, पुराने ठर्रों पे नहीं चलना है, दुनिया बदलती है, तो अपने आपको भी बदलना है, और इस दुनिया में बिरोजगारी नहीं है, आप क्यों सोचते हो, आप मैंसा भीग मांगने की तुल्ला में क्यों रहते हो, हिंसा करने लगते हो, लूट, चोरी, डेकाईती, ये सब करने लगते हो, क्योंकि आपके पास इस दुनिया की सबसे ज़्यादा समस्याओं का जन्म दाता है पैसा, जब बेक्ति के पास पैसा नहीं होता है, तो किसी भी क्राइम को करने में सक्री हो जाता है, फिर मैं आपको कहना चाहूँगा, कि जो बेक्ति क्राइम कर रहा है, उसकी पीछे की इंटेंसन समझिये, वो पैसे की इंटेंसन है, उसके पास पैसा नहीं है, यानि कि आप अगर बेरोजगार हो, तो आप अपना उद्यम भी स्टारट कर सकते हो, अब आप कहोगे सर आमारे पास पैसा नहीं है, अरे तो सरकार देती है न, यदि नहीं देती है, तो कोई हर कोई अम्बानिक गर पे नहीं पाईदा होता है, हर कोई ब्यक्ति जीरो से ही काम करना स्टार्ट करता है इस देश में कुछ जावें ऐसी भी है जहां पे आपको कोई इसके लिया टैलेंट या एजूकेशन या फिल्ड की जरूर नहीं है वो हैं लेवरी की जॉब या किसी और तरीकी की जॉब अब आप कोगे सरम है वो जाप कैसे करों मुझे तो सरम आती है तो भाईया सरम तो तुमें तब आनी चाहिए जब तुम बच्पन से आज तक निठले चले आए तब आपको सरम नहीं आई तब आपको आपके माता पिता ने अजारों बार समझाया होगा तब आपको सरम नहीं आई अब आज आपको सरम आ रही है तो इसमें गलती आपकी है अपने आपको योग बदाए है आपको नौकरी जखमार के आएगी गारंटी मैं देता हूँ आँगे बात कीजए आँगे बात मैं करता हूँ ये अगला पॉइंट है जो मैं आपसे कहिना चाहूँगा कि डॉन फार्गेट कर्मा प्रिंस्पल हमारे स्टुडेंट जो है वो सोचते हैं कि हम जो करते हैं उसका कुछ होगा नहीं मैं हमेसा आपसे कहता हूँ इस दुनिया में कर्म का सिध्धान तेक चलता है जो स्रिमाद भगवत गीता में भगवान से क्रेशन ने दिया था उन्होंने कहा था कि इस दुनिया में जो है आप जो भी करोगे ये आप अच्छा करोगे तो आपको अच्छे फ़ल मिलेंगे आप बुरा करोगे आपको बुरे फ़ल मिलेंगे कभी भी इस दुनिया में जो है बुरा कर्म करने से पहले सौबार सोच लेना कि आपको आज नहीं तो कल भुगतना जरूर पढ़ेगा हो सकता है आप आज बहुत उचे पद पे पहुंच गए हो लेकिन याद रखना मेरी बात को यदि आपको एक दिन ऊपर पहुंचने में लगा तो आदे दिन गिराने में भी लगेगा उसको इसलिए इस दुनिया में कुछ भी करने से पहले सोच लेना कि आपको बुगतना ही पढ़ेगा आप जो भी कर लो अब आप कहो कि सर मुझे जो है मैं इतनी मेहनत करता हूँ लेकिन फिर भी सफल क्यों नहीं हो रहा हूँ इसके पीछे कारण है आपके बुरे कर्म जो आप पास्ट में कर चुके हो जब आप अच्छे कर्म करते रहोगे निरंतर पढ़ते रहोगे पढ़ते रहोगे तो आपके बुरे कर्म नीचे जाते रहेंगे जाते रहेंगे और आपके जो एक जीरो हो जाएंगे फिर आपका चालू हो जाएगा अच्छा टाइम ऐसे काम करता है कर्मा प्रिंस्पल हमेंसे याद रखिए चीज को अगला जो पॉइंट है वो है nothing is impossible आप एक student हो और आपके दिमाग में अगर ये आता है कि सर ये नहीं हो सकता सर इतना वर्क एक दिन में नहीं हो सकता तो ये आपकी बहुत बड़ी गलती है आपका mind एक बच्चा दिमाग है और आप जो है एक बड़े mind की level पे नहीं पहुंचे हो इदि आपके पास बाकई में education है आप बाकई में पड़े लिखे हो तो आपके दिमाग में कभी भी limit आनी नहीं चाहिए आपका दिमाग बहुत बिस्तरत होना चाहिए unlimited होना चाहिए किसी भी काम को दे दिया जाए आप तुरण समालने के योग जो education यही तो करती है education किसी भी बेक्ति को अगर आप किसी भी पड़े लिखे बेक्ति को कोई भी बर्क दे दोगे कोई भी काम दे दोगे वो बहुत अच्छे से निभाएगा इसलिए जो IES बेक्ति होते हैं इस secretary label की बेक्ति होते हैं उनका transfer किसी भी field में कर दिया जाता है वो जो है अच्छे से उस work को निभा लेते हैं क्यों? क्योंकि वो एक अच्छे पड़े लिखे बेक्ति हो चुके हैं सिच्छा भी बेक्ति हो सक चुके हैं उनको अब कोई भी काम दे दिया जाएगा वो हसानी से कर लेंगे लेकिन एक पड़ा लिखा नहीं बेक्ति जो होता है उसके विपार बें ऐसा यही आता है कि सर ऐसा नहीं हो पाएगा वासा नहीं हो पाएगा यह सब फरजी बाते हैं बेकार बाते हैं देखिए इस दुनिया में बस समझ के आप किसी भी काम को कर सकते हो जिसमायत का ये सवाल नहीं लगेगा बहुतिक का ये सवाल नहीं लगेगा कैसे नहीं लगेगा कैसे नहीं लगेगा आपको knowledge नहीं है जिस चीज से आपको डर लगता है उस फिल्ड में आप अपनी knowledge बनाना स्टार्ट कर दीजिए डर आपका बाग जाएगा आगे बात की जाए अगला point है Don't think about future too much बविस्थ के बारे में सोचिए लेकिन बविस्थ के बारे में ज्यादा मत सोचिए हम मेंसे बहुत सारे student होते हैं कि सर कोरोना लगया ये लगया वो लगया क्या होगा मैंने का कुछ ना होगा सब ठीक चलेगा सब चंगा से क्यों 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 कि इस दुनिया में जो है भविस्थ में क्या होगा आपको कोई सर पेट्रोल कताम हो जाएगा डीजल कताम हो जाएगा अरे कुछ ना होगा आज से 500 साल पहले भी लोग कहते थे कि सर मुसलिम आ गए हिंदू कहा जाएगा आज 1923 में बैठे हो ना इससे पहले तो बहुत बूरा सा समय था तब दुनिया सस्टेन करकी आप ज़रा सोच के देखिए आज करोणों वर्सों से चला रहा है यह दुनिया तब ना कुछ हुआ तब ना लोगों ने कुछ सोचा और आज जो है आपका भविस से खत्रे में आ गया कुछ नहीं होगा कुछ भी नहीं होगा और इदी होगा तो पुरी दुनिया का होगा आपका अकेले कुछ नहीं होगा ठीक है याणि कि आपको फ्यूचर के बारे में ज्यादा नहीं सोचना है science and technology growth कर रही है यह समस्या का समधान निकाल लेगी जिस पे बड़े-बड़े पंडित बैट करके बात करते हैं न उसी science से बना हुआ जहाज पे बैट के वो पंडित travel करते हैं science and technology पे वरोसा कीजिए इस दुनिया पे वरोसा कीजिए बविस्थ में के बारे में ज्यादा मस सोचिए अपने बविस्थ के बारे में थोड़ा सोचिए जाना मस सोचिए क्योंकि बविस्थ में ऐदी कुछ होगा तो सब के लिए होगा नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा और कुछ भी नहीं होगा यह यादर कर लीजिए अगला पॉइंट है डॉंट इगो यानि कि आप अपने आपको बहुत बड़ा तीसमार खामा समझे स्टूडेंट लाइब में मैंने कई स्टूडेंट को देखा है कि वो जब पड़ लिख जाते हैं तो बहुत जादा इगो करते हैं क्लास में बहुत बोलना है यह कोई टीचर जो है आपसे पूछता नहीं है फिर भी जो है जवाब उसका दे देना आंगे-आंगे यह बहुत गंदी आदत होती है मैं आपको सारे गारंटी बता रहा हूं आपको तब तक नहीं बोलना है क्लास में जब तक आपसे पूछा ना जाए और यदि कभी पड़े होगे इसलिए तो का जाता है एजुकेशन जब आप करते हो आप जब सिच्छा प्राफ्त करते हो तो आपको अगर सिच्छा बाकई में आपके अंतर सिच्छा होगी तो आप बहुत धीर बेखती होगे बहुत धैर सील बेखती होगे आपको कभी उबाल नहीं कि आउएगा कि आप जानते हो कि दुनिया बहुत बड़ी है। लाखों इंडियों सव miraculous क्ट MOR उसकानपूर में जो है ऐसे करके मतलब एक दुनिया में देखा जाए तो आपकी छोटी सी जगाए में चीटी के समान हो मैंने चीटी भी साथ बहुत बड़ा नाम ले दिया हो अगर आप इस युनिवर्स के बियोंड खड़े होके देखोगे तो जब आपके अदर पास नंबर आप जो है आपको कभी भी इस्टुडेंट लाइफ में हो तो आपको मैटरिलिस्टिक जो थिंग होती है वो कभी भी खुसी नहीं ला सकती है जैसे अरबेक्ती सोचता है कि BMW, Mercedes, Audi, सब खरीलू ये चीज़ें आपको कभी खुसी नहीं दे सकती है असली खुसी आपक कियों मुस्करा देते थे क्योंकि ये सब फालतों की चीज़ें जो हैं आपको कभी खुसी नहीं दे सकती है जैसे आप गाड़ी मंगला क्या सब यहीं पड़ा रहेगा इदि बाकाई में अगर आपको कोई खुसी मिलेगी तो ये किताबें ही दे सकती है जो मेरे पीछे मैं बाद उनके लिए भी मैं नहीं मरोगे ये दुनिया में सब कुछ चला जाएगा सब कुछ छूड़ जाएगा मैं गारंटी देता हूँ सब कुछ चूड़ जाएगा आपको अभी भी मैट्रिलिस्टिक मत बनिये इस समाज के प्रति इस दुनिया के प्रति समझे हमें से एक वैराक गोई रहे है, निस्त्तवार्ट भाव से सेवा किजिए, जो है, आप करते रहे हैं, दूसरों की बलाई किजिए, और उसको जो है, दरिया में बाई है, नेकी कर दरिया में डाल, यह फार्मूला पालो कीजिए, इस समाज में लगे नहीं रेना है, वैराक गे तरीक amental experiment आपको खुजी दे सकता है अगला जो पॉइंट है वो यह है कि इस दUNिया में आपका कोई भी नहीं है वो time and nature depend करता है कि आपका इस दुनिया में जो है वो सब मतलब क्यों होते है इस दुनिया में सब पहत दोगो क्या होते हैं कि पैसों की कीमत करते हैं आप इसका एक्जांपल ऐसे समझ लीजिए कि आप जो है आपको सैलरी मिलती है सो रुका है आपकी आप अपने हेल्थ पर निपेस कीजिए जैसे कई लोग क्या होते हैं कि पैसों को बचा के रखते हैं अरे भाईया जब हेल्थ ही नही पैसे हिं मिल लाइए तो नॉलेज को ज्यादा वरित्ह दीजिए पैसों के पीछे जाना मत भागिए पैसे उतने ही कमाईए जिससे जो है आपकी बात जाना जो है कश्ट नहीं अपने आपको देना है आराम से रहिए हेल्दी रहिए कोई बहुत बड़ा जो है तीसमार खां मत बनिये पैसे जो है उनको इंपोर्टेंस उतनी मत दीजिए जितनी जो है अपने समय को दीजिए टाइम इज वेरी एक्सपेंसिव थिंग डॉन्ट बेस्ट इट इन मनी नेस चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि अपनी जो सोच है अपनी जो युवा सोच है ये किसी एक धर्म बिसेश एक जाती बिसेश एक छेत्रवाद बिसेश एक काश्टिजम बिसेश एक भासावाद पे मत केंद्रित कीजिए अपनी जाती पे मत केंद्रित कीजिए इस मारा है ना मरेगा आप जरूर मर जाओगे इस चक्र में हम बता रहा है फालत्व के चक्र में मत पर है को बढ़ देता हूं सब नहीं है ना कुछ बढ़ा महारत है प में बुराईया है सब में अच्छाईया है जरा उनको पढ़के देखिए ये जो आज बड़ बोले पंडित बैट करके जो बड़ी पत्रा पढ़ते हैं न मैं कहता हूँ आप उना धर्म उठा के पहले पढ़िए आपको दूद कदूद और पानिक पता चल जाएगा ये सब जोट बोलते हैं सब इतना जोट बोला जाता है इतना जोट परसो जाता है आप जरा पहले किताबों को उठा कर देखिए जब आप किताबों को उठा कर देखो के तो आपको पता चलेगा सच्चा ही किया है मैं आपे किसी को बुरा नहीं कह रहा हूँ मैं बस इतना कहे रहा हूँ, अपने धर्मों को पढ़िये, किसी से सुनिये मत, किसी से दुजरे की आख्या को मत सुनिये, मैं आपसे फिर कहे रहा हूँ, पढ़िये, स्वायम पढ़िये, स्वायम जागरुग बनिये, rationalist बनिये, logically बनिये, और इस चीज को इस चकर में मत भू बूल जाना कि इस दुनिया में कुछ भी अच्छा नहीं है, मैं भी अच्छा नहीं हूँ, मैं कुछ बुरा भी हूँ, परसेंटेज उपर नीचे हो सकता है, यानि कि इस दुनिया में आपको हमेसा यह कि सोचते हो, कि हर बैक्ती बहुत अच्छा होगा, हो सकता है, मैं बह पोदीजी भी अच्छे हैं बुरे हैं योगी अधितिनात भी अच्छे बुरे हैं इस दुनिया में हर ब्यक्ति अच्छा बुरा है अच्छा और बुरा है इस दुनिया में हर धर्म अच्छा और बुरा है कोई भी ब्यक्ति कोई भी धर्म कोई भी किताब अच्छी या बुर नहीं सकते हो यकीनन आप कोई बहुत काम आएगा एक एक पॉइंट को नोट कीजिए मेरी अगला जो पॉइंट मैं आपको सिखाना चाहता हूं कि आप जो है जजमेंट ऐसे ही मत बनाया कीजिए दोनों पच्छों को सुने भीना जैसे कहीं स्टूडेंट क्या होते हैं किसी क मुँसे सुना और तुरंद रियक्शन कर दिया नो आप सबसे पहले दोनों साइडों को सुनिए दोनों पच्छों को सुनिए जब तक दोनों पच्छाब ना सुन ले तब तक आप जजमेंट अपना मत बनाईए और सिर्फ इतना ही नहीं अगर उस जजमेंट में आप सबस की जैम्मेदरी यह समाज ने पहले अगलती थी मतलब आप क्या समझाएं कि कोई भी जज्जमेंट आप एक बहुत बात सुनके मत बनाई है अगला कि आज पर मोवाइल का जमाना है तो मोवाइल का प्रियोंग कीजिए मोवाइल का धुरुप्योंग मत कीजिए मोवाइल में यतनी बेकार चीज़े उनका डिलेट कर दीजे फालतो की चीजों में नहीं आपको कहोंगे सर मैं तो मुवियां वेब सेरीज देखने का बहुत आदी हूँ देखिए मुवी वेब सेरीज देखनी है देखो बट ऐसा देखो जिससे कुछ आपको सीखने मिले जिससे आपका आपको बहुत कुछ सीखने मिलता है समझे तो चीजें वही देखिए चीजें वही सुनिए जिस मुवाइल का प्रियोग डिवाइस इलेक्ट्रोनिक का प्रियोग इतना ही कीजिए ताकि आपका जो लेवल है वो बड़े आपकी जो एक्सपर्टीज है वो बड़े आज पूर सकते हो अपने सवालों के जवाब टेक्नोलजी का प्रियोग कीजिए उसका दुरुपियोग मत कीजिए टेक्नोलजी आपको मत चलाए आप टेक्नोलजी को चलाओ and next चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस दुनिया में हर चीज जो है लिमिट में करनी चाहिए इस दुनिया में कोई भी चीज को आप unlimited करोगे एक लिमिट के बाहर करोगे तो वो चीज नुकसान दे ही सिद्ध होगी आप अगर पानी एक लिमिट में प्योगे तो या आप चीज के लिमिट होती है उसका निदरान जरूग कीजिए अगली चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो लास्ट चीज है इस वीडियो की वो यह है कि हम लोग अकसर सुचते हैं कि सकसेज क्या होती है सकसेज सफलता देखिए यदि इस दुनिया में जो है सकसेज जो है एक घर में भी सकसेज रहते हैं कोई सकसेज की मतलब क्या होती है मीनिंग क्या होती है सकसेज का मतलब देखिए यही होता है यदि आप वो काम कर रहे हो जो आपको पसंद है और आप जब काम पे जाते हो और आपको बिल्कुल भी बोरिंग नहीं लगता है कि आप काम पे आये हुए हो, आपको ऐसा लगता है आप उस काम के लिए वेट करते हो, कि भाईया जल्दी कल हो, जल्दी मैं जाओ, किलास में पढ़ाओ जाकर के तो समझेए ये आपकी सक्से जाया, और यदि आपको सुबह उठते समय, आपको ये जल्दी उठोंगा आज लेक्चर लेना है इतना बड़ा हो, इतने स्टुडेंट्स को पढ़ाना है ये सिखाना है अगर आपके अंदर सुबह ऐसी जागरुकता ना हो ये आपको उठने में मन ना हो आपको लगे कि सर जो है क्या वही बखवास करूँगा काम कर दे, या जाके इसा करूँगा जाकर के या सीखूँगा आज ये बुक पड़ूँगा आज ये पढ़ाऊँगा या ये काम सीखूँगा आज ये नया कुछ एक्स्प्लोर करूँगा या फिर आज यहाँ पे गोमने जाओंगा अमेरिका जाओंगा, फ्रांस जाओंगा बिटन जाओंगा, लंडन जाओंगा तो यहाँ पे कुछ सीखूँगा जा करके मतलब जीवन का परपाज होना चाहिए सीखिए, सिखाइए और एक सब बे नागरिक बनिए ताकि जब आप यहाँ पे बैठें तो वहाँ पे जो है, कोई भी बैठाना रहे और हमेशा जो है, हर बैठी आपको सम्मान की बाहों से देखे यह आपका माइंड ओफ लेवल काफी उपर है, और आपके पास दुनिया के जितनी भी समस्या है उनके समाधान है और यदि नहीं है, तो आप उनके समाधान निकाल सकते हो, आप इतने योग्य हो आपकी योग्यता डिसाइड करती है कि आप कितने काबिलो और इस दुनिया में योग्य बैक्तियों की हमेशा पूजा होती है इस दुनिया में जो भी सिच्छा बिद्ध है उनकी समयत्सा पूजा होती है ज्यानी सरवत्र पूजयत बिद्ध्या बिनियम ददाती जैसा काब ही गया है कि बिद्ध्या बिने देती है बिद्ध्या हमेशा नर्मर आपको बनाती है और सीखते रहिए, सिखाते रहिए अपना एक ऐसा परसनेलिटी बनाई है ताकि हर ब्यक्ति आपकी मौजद्गी में अपने आपको सुरच्छित महसूस कर चके और उम्मीद करता हूँ आज का जो मेरा ये एक गंटे का सेसन है ये स्टुडेंट ने, मुझे तो नहीं पता है कि कितने लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे आज 1 जनवरी 2024 रात के 12 बजे बट मुझे इतना इंपोर्टेंट याद है कि जितने भी बातें मैंने इस वीडियो में बताई है सबको पॉइंट आउट करके नोट कीजिए और फिर जब आप 20 या 25 की उम्र में पहुचोगे या जब बहुत बूले हो जाओगे या अपने माता पिता को बताईए तो आप पाओगे कि मैं जो हूँ आपको बता रहा था ये सत्य था और आप कहीं न कहीं इसकी फुष्टी अपने आप में पाओगे दोस्तों के साथ सेयर करें जल्दी मिलते हैं और वीडियो के साथ तब तक लिए जैहिंद वन दे मातर हूँ